तो गाइस आज की टाइम में मार्केट के इंदर काफी सारे मिड रेंज फोन लौँच हो रहे हैं उनके प्राइस लबख सेम होते हैं और गाइस फीचर्स भी लबख सेम होते हैं तो गाइस लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं कि इनके इंदर हम कौन सा ले साली में लॉंच हुए हैं Realme XT, Realme 5 Pro, Redmi Note 8 Pro, Vivo Z1X सो इस आज़ी डूमें हम इन चारो फोन का यांग पर comparison करके दिखाने वाले हैं इन चारो फोन के अदर क्या difference है, इनके features के अदर, इन सब के price क्या है और इनके अंदर कौन सा बढ़िया है, आपको कौन सा लेना चाहिए सो इस अगर आप Realme 5 Pro, Realme XT, Vivo Z1X या फिर Redmi Note 8 Pro इन सभी के बारे में जाना चाते हैं सो इस वीडियो के अंदर आपको सब पता लगने वाला है, सो लेश्टा इनके features का याँ पर comparison करने वाले हैं इनके features का याँ पर comparison करने वाले हैं सबसे पहले हम बात करते हैं इनके display size के बारे में इनके अंदर जो सबसे पहले है Realme XT, इसके अंदर आपको 6.4 inch की Full HD Plus डिस्पले देखने को मिलती है इसके बाद जो फोन है वो है Realme 5 Pro इसके अंदर का इस यांपरा को 6.3 इंच की एक डिस्पले देखने को मिलती है जो बाद जो फोन है वो है Redmi Note 8 Pro इसके अंदर का इस यांपरा को 6.5 इंच की स्क्रीन देखने को मिलती है और गैस उसके बाद जो फोन है वो है Vivo Z1X इसके अंदर यांपरा को 6.3 इंच की डिस्पले देखने को मिलती है जो Realme XT है और Vivo Z1X है इनके अंदर यांपरा को MOL डिस्पले देखने को मिलने वाली है इसके बाद जो Realme 5 Pro है और Redmi Note 8 Pro है इसके अंदर यांपरा को IPS LCD डिस्पले देखने को मिलने वाली है अगर हम इन चारो फोन के प्रोसेसर की बात करें तो इस Realme XT, Realme 5 Pro और Vivo Z1X में यहांपर आपको Qualcomm Snapdragon 712 प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है इन तीनो फोनों के दर आपको सेम प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है तो Redmi Note 8 Pro है, इसके दर यहांपर आपको Mediatek Helio G90T प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है तो इन सभी प्रोसेसर काफी बढ़ी है, आप इनके दर अच्छे से गेमिंग कर पाऊगे और आपके फोनों की प्रोसेसर काफी अच्छी होने वाली है अगर हम इनके वेरियंट्स की बात करें तो इन सभी के अंदर यहांपर आपको 6GB RAM, 8GB RAM इन सभी का स्पोर्ड भी देखने को मिल जाता है पल्स में आपर 64GB स्टोरेज और 108GB स्टोरेज के वेरियंट्स से आपको सभी वेरियंट्स देखने को मिल जाते है इस Realme XT के अंदर और Vivo Z1X के अंदर यहांपर आपको In Display Fingerprint Scanner देखने को मिलने वाला है और Realme 5 Pro और Redmi Note 8 Pro के अंदर यहांपर आपको Normal Fingerprint Scanner देखने को मिलने वाला है बाकिन फोनों के अंदर आपको चार कैमरास का स्पोर्ट देखने को मिलने वाला है Vivo Z1X के अलावा अगर हम इनके Front Camera की बात करें तो Realme XT के अंदर यहांपर आपको 16MP का मिलने वाला है Realme 5 Pro के अंदर यहांपर को 16MP का मिलने वाला है Redmi Note 8 Pro के अंदर यहांपर आपको 20MP का मिलने वाला है Vivo Z1X है इसके अंदर यहांपर आपको 32MP का Front Camera देखने को मिलने वाला है अगर हम इन सभी चारों फोन के Operating System की बात करें तो ऐसी यह सभी Android 9.0 के उपर ही चले वाले है तो सभी का OS बिल्कुल शेम ही है जो इन सभी फोन का Bluetooth version है वो यहांपर पांस देखने को मिलने वाला है यहांपर आपको 3.5mm का Audio Jack देखने को मिलने वाला है और इन सभी फोनों के अंदर यहांपर आपको C-Type का Charging Port भी देखने को मिलने वाला है पलस में यहांपर Smart Charging का Sport भी यहांपर इन सभी फोनों के अंदर common है यहांपर आपको Realme XT, Realme 5 Pro और Redmi Note 8 Pro के अंदर यहांपर आपको 4000mm की बैटरी देखने को मिलने वाली है वीवो Z1X के दर यहांपर आपको 4500mm की बैटरी देखने को मिलने वाली है जो इनका main बात है वो है इनकी price इनका price 15,000 रुपे और गैस यहांपर इनका mostly जो price है वो है 19,000 रुपे तो इन सभी price के अंदर 1000 का ही difference देखने को मिलता है और काफी सारे फोनों का price same ही है तो इस अगर आपका budget 15,000 रुपे या फिर 14,000 रुपे है तो आप इन फोनों को purchase कर सकते हो तो Realme XT है इसकी demand अभी याँ पर जड़ा देखने को मिल रही है क्योंकि इसके जो features है वो काफी कमाल के है और गैस इसका price भी काफी कमाल काई अलबग 15,000 से 16,000 रुपे इसका price है तो आप इनके इंदर से कोई भी ले सकते हो तो यह था गैस इनके features का comparison अब आप कमेंट करक सकते हैं वीडियो को like कर देना, share कर देना, thanks for watching.